आज मैं आपके साथ बहुत ही कमाल के किचन टिप शेयर करने वाली हूँ, जो आपके पैसे भी बचाएँगे और समय की भी बचत करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला टिप हमारा है इस तरीके से कप को लेकर। जब भी हैंडल टूट जाता है तो हम इनको बेकार समझ के फेंक देते हैं। तो आज से आप इनको फेंकना भूल जाएँगे। तो इस तरीके से जो किचन में हम स्पून वगैरह इस्तेमाल करते हैं तो उनको ऑर्गेनाइज़ करने के लिए कप बहुत ही बढ़िया है। इसमें हमें कुछ भी नहीं करना पड़ता है। ऑलरेडी ये देखने में खूबसूरत लगते हैं। तो इस तरीके से ऑर्गेनाइज़ कर दीजिए और स्पून भी हमारे एक जगह रहते हैं, बिखरते नहीं हैं। तो आपको टिप बहुत बढ़िया लगा होगा, एक लाइक तो बनता ही है इसके लिए। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट टिप की तरफ। तो इस तरीके से सूजी वगैरह को अगर हम ऐसे ही स्टोर करते हैं तो इनमें कीड़े बहुत जल्दी लग जाते हैं। तो कीड़ों से बचने के लिए हम क्या करेंगे, इस तरीके से कढ़ाई लेंगे, गैस पे चढ़ाएंगे और घी डालकर इसको रोस्ट कर लेंगे। पाँच से छः मिनट के लिए रोस्ट करेंगे और रोस्ट करने के बाद जब हम इसको स्टोर करेंगे तो महीनों तक ये चल जाएगा, कीड़े बिल्कुल भी नहीं लगेंगे। अगर आप घी ना डालना चाहें तो डायरेक्ट कढ़ाई में ही इसको रोस्ट कर लें और इसी तरीके से आप दाल को भी रख सकते हैं। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट टिप की तरफ। इस तरीके से हम बॉटल में जब सामान को भरते हैं तो वो बिखरने लगता है, तो इसलिए हम इसके लिए हम एक बॉटल लेंगे पेप्सी वगैरह की और लिड वाला पार्ट इस तरीके से हम बॉटल में डालेंगे काटने के बाद। और अब सामान को भरेंगे तो बिल्कुल भी बिखरेगा नहीं और बहुत ही जल्दी भर जाएगा। तो आई होप आपको ये भी टिप बहुत पसंद आया होगा। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट टिप की तरफ। तो रोटियां हम बना के तो रख ही लेते हैं और मान लीजिए अचानक से गैस ख़त्म हो जाए तो हम रोटियों को कैसे गर्म करेंगे, ठंडी तो अच्छी नहीं लगती हैं। तो आप क्या कीजिए, इस तरीके से प्रेस लीजिए, बढ़िया से गर्म कीजिए और रोटी पर इस तरीके से घुमा लीजिए। बिल्कुल हमारी गर्मा गर्म रोटी तैयार है बिना गैस के। तो आई होप आपको ये भी टिप बहुत पसंद आया होगा। तो चलते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। तो इस तरीके से चीनी के डिब्बे में चींटियाँ बहुत जल्दी आ जाती हैं, तो आप क्या कीजिए, इनमें लौंग डाल दीजिए, चींटियाँ इससे कोसों दूर भागती हैं और लिड बंद कर दीजिए, बिल्कुल भी चींटी नहीं आएगी। और मान लीजिए अगर आपके पास लौंग नहीं है तो आप क्या करेंगे, आप इस तरीके से बड़ी वाली इलायची लीजिए, थोड़ा सा इसको तोड़ दीजिए और इसमें डाल दीजिए, इससे भी चींटियाँ बिल्कुल भी नहीं आती हैं। तो चलते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। तो इस तरीके से लहसुन को जब हम स्टोर करते हैं तो वो ख़राब होने लगता है, तो हम क्या करेंगे, इस तरीके से जो बिसलेरी वगैरह की बॉटल आती है उसको हम लेंगे और इसको नाइफ़ की हेल्प से काट लेंगे। अगर ऐसे नहीं कट रही तो थोड़ा सा आप गर्म करिए और थोड़ा सा होल करने के बाद आप एक सीज़र लीजिए और उसकी हेल्प से इसको अच्छे से काट लीजिए। और काटने के बाद इसमें थोड़ा सा होल सा हो जाएगा और इसको हम इस तरीके से इजीली खोल कर इसमें लहसुन की कलियों को डाल देंगे। इजीली आ जाती हैं। आप पूरी पूरी लहसुन की आड़ी को इसमें डाल देंगे और बढ़िया से स्टोर हो जाती है, इधर उधर फैलता भी नहीं है और बिना फ्रिज के आप इसको स्टोर कर लेंगे, लंबे समय तक चल जाता है लहसुन। तो आई होप आपको ये भी टिप बहुत पसंद आया होगा। तो एक लाइक तो बनता ही है। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट टिप की तरफ।
तो ये टिप नहीं है, एडवाइस है। तो आप नमक को जब भी स्टोर करें इस तरीके से छः लौंग डाल के रखें। छः ही लौंग डालनी है, इससे ज़्यादा नहीं डालनी है। इससे घर में बरकत बहुत बढ़िया होती है। और आप कोशिश करें कि नमक के एक से दो डिब्बे तक बना के रखें और छः छः लौंग सब में डालें। तो नेक्स्ट हमारा दूसरी एडवाइस है नमक को ही लेकर। तो छोटे डिब्बे में जब हम नमक इस्तेमाल करते हैं तो उसको अक्सर खुला भूल जाते हैं। तो छिपकली का नमक से बहुत गहरा कांटेक्ट होता है, जैसे ही वो खुला देखती है मुंह मार देती है तो नमक जहरीला हो जाता है। तो आप नमक को बिल्कुल बढ़िया से बंद करके रखें और इस एडवाइस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि और लोगों तक भी ये पहुंच सके। तो नेक्स्ट टिप हमारा दाल को लेकर। बरसात के मौसम में दाल बहुत जल्दी ख़राब होने लगती है, तो इस तरीके से आप तेज़पत्ता डाल दीजिए और लिड को कवर कर दीजिए, बिल्कुल भी दाल ख़राब नहीं होगी और लंबे समय तक चल जाएगी। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट टिप की तरफ। नेक्स्ट टिप हमारा बहुत ही कमाल का है। तो इस तरीके से हम नारियल का झाड़ू तो इस्तेमाल करते ही, हम सभी के घर में इस्तेमाल किया जाता है। और जब हम इसको इस्तेमाल करते हैं तो ऊपर वाली डंडी जो है ये हमारे हाथों में चुभने लगती है और ये बंधन भी कुछ दिनों बाद ख़राब हो जाता है, टूटने लगता है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, एक लेंगे पानी वाली बॉटल, बिसलेरी या फिर पेप्सी वगैरह की भी आप ले सकते हैं। इसकी प्लास्टिक थोड़ी हल्की होती है तो ईज़िली कट जाती है। तो एक होल करने के बाद आप सीज़र की हेल्प से इसको काट दें और ऊपर वाला पार्ट हमको इस्तेमाल करना है, जिधर लिड लगी होती है तो ऊपर वाला पार्ट थोड़ा ज़्यादा ही लें। और देखिए अच्छे से कट चुका है। अब हम क्या करेंगे, इसको बढ़िया से सही कर लेंगे और इसमें डालेंगे अपनी झाड़ू। तो देखिए इतना पार्ट हमको लेना है और अब हम गैस को ऑन करेंगे और इस पर इस तरीके से घुमाते जाएंगे और टॉवल की हेल्प से इसको दबाते जाएंगे ताकि अच्छे से सेट हो जाए। थोड़ा ऊपर से ही हमें करनी है ताकि ज़्यादा चिपके नहीं। और देखिए बढ़िया से हमारा सेट होने लगा है। तो इसी तरीके से हमें लौ दिखानी है और टॉवल से दबाना है ताकि अच्छे से सेट हो जाए। थोड़ा सा इसको हम और दिखाएंगे अभी। तो देखिए कितने अच्छे से सेट हो चुकी है। तो अब मैं आपको इस झाड़ू को लगा के भी दिखाऊंगी। तो देखिए यहाँ पर बढ़िया से हमारी झाड़ू सेट हो चुकी है, बिल्कुल भी आप खींचिए निकलने वाली नहीं है। और जब हम इसको पकड़ेंगे तो पकड़ने में भी बहुत आसान है और इसकी जो डंडियाँ हैं ये हाथों में भी नहीं चुभेंगी, एकदम सॉफ्टली आप इसको पकड़ पाएंगे। और देखिए लगाने में भी बहुत ही कंफर्टेबल है। तो नेक्स्ट टिप हमारा आलू को लेकर है। तो इस तरीके से जब हम आलू स्टोर करते हैं तो इनमें अंकुर निकल जाता है जो कि सेहत के लिए बहुत ही नुकसानदायक होता है। तो इस तरीके से आप पहले तो अंकुर को तोड़ दीजिए, फिर क्या करेंगे हम इसमें डालेंगे लहसुन की कलियाँ। लहसुन की कलियों को आलू के साथ रखेंगे तो आलू ख़राब नहीं होता है, लंबे समय तक चल जाता है। इस तरीके से तोड़ तोड़ के हम लहसुन को छिलके सहित आलू में डाल देंगे। अगर आप तोड़ना ना चाहें तो पूरी की पूरी लहसुन को इसमें डाल सकते हैं तो भी चलेगा। और इस तरीके से जब करेंगे तो आलू ख़राब नहीं होगा, लंबे समय तक चलेगा। तो नेक्स्ट टिप हमारा लहसुन को ही लेकर है। तो इस तरीके से लहसुन को खुला रखते हैं तो वो सूखने लगता है और ख़राब होने लगता है। तो हम क्या करेंगे, इस तरीके से जो सिंथेटिक विनेगर आता है वाइट वाला, वो लेंगे और थोड़ी सी हम कॉटन ले लेंगे या फिर कॉटन का कोई कपड़ा ले लें और उसमें थोड़ा सा विनेगर हमको लगाना है। और एक लहसुन की हम ले लेंगे पूरी आड़ी और इस पर हम विनेगर का पोछा लगा देंगे। पूरे लहसुन को अच्छे से विनेगर से कवर करना है और सारे लहसुन को हम इसी तरीके से कवर कर देंगे। जब आप इस तरीके से विनेगर लगा के रखेंगे ना तो आप खुला ही रखें, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा और लंबे समय तक चल जाएगा। तो आपको फ्रेंड्स ये टिप कैसे लगे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको टिप पसंद आए हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को हिट कर दीजिएगा ताकि मेरे नए नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।